अभी सीजन का कोहरा और ठंट पड़ी भी नहीं कि इसकी दस तक मात्र नहीं ट्रैफिक पुलिस की पोल खोल के रगदी है जिहां प्रशासन द्वारा कोहरे और रात में वाहनों के पीछे रिफलेक्टर लगाने के निर्देश भी दिये हुए है लेकिन इस और किसी का ध्यान ही नहीं है इसी कमी के चलते ही आज मुंडा पांडे थाना शेतर में रामपुर रोड पर टोल प्लाजा के पास कोहरे के चलते एका एक वाहन आपस में एक दूसरे से टकराते चले गए इस कारण कई गाड़िया बुरी तना श्रती ग्रस हो गए गनिमत ये रही कि किसी की जान नहीं गई सूशना पर पहुंची थाना पुलिस ने वाहनों को एक तरफ करवा के ट्राफिक स्यो करवाया टोल करमचारी हसन ने बताया कि आग सुभा से कोहरा बेहत घरा था जिस कारण गाड़ियां एक करव भिरती जली गई पॉरण ही पुलिस को सूशना दी गई जानकारी अनुसार उत्रपरदेश के जिला मुरादा बाद दिली लखनौ जब कोहरी के चलते गाड़ियां एक दूसरे से टकरा गई लगा तार छे गाड़ियां एक दूसरे से टकरा जाने से हाहा कार मच गया और लोग नेशनल हाईवे की तरफ दोर पड़े गनीमत यह रही कि कोई गंभीर रूप से घायल नहीं हुआ लेकिन कारों में बैठे कुछ लोगों को जरूर मामली चोटे लगी मोके पर पहुंची पुलिस द्वारा मामले को संध्यान मिलेकर रास्ते को साफ करवाया गया आपको बता दे कि आज सुबा से ही कोहरा जैसा मोसम दिखाई दे रहा था नैशनल हाईवे पर कोहरे के चलते कुछ नहीं दिखाई दे रहा मुनापान्डे के गाम शप्रा मोड परचानक के गाड़ी के बेक लगने से उसके पीछे आ रही दूसरी गाड़ी कार में जा टकराए वही उसके पीछे आरहा ट्रक और ट्रक के पीछे अन्य गाडिया एके करके छे गाडिया एक दूसरे से टक्रा गई जिहां गुरुवार को दिली लखनव हाईवे पर छे गाडियों को आपस में टक्रा जाना इस और इशारा करता है कि जल्द ही अगर ट्रक पुले ज्वारा इस और ध्यान नहीं दिया गया तो और भी बड़े हाथ से हो सकते हैं फिल्हाल अब ट्रक समाने है 8 5 9 1 7 3 8 7 3 1 कितनी गाड़ी हैं? टोटल 6 गाड़ी हैं इसमें कोई गाड़ी है? जोड़ी बड़ी है वैस तोड़ी बड़ी है? चोड़ी बड़ी है जादा कोई सेरियस नहीं है क्या बजा इसे जोड़ी है? यो खराब मोसम होने की बजाए अपर्फेक्ट वेन्यू फो वेडिंग, लाँचिंग, पार्टी राजगराना एंड जोटी गाडन अजे बड़ी बैंक्वेट्स एंटरप्राइज ऐसे ही लेटेस्ट परेपाने के लिए बैल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइज, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद